प्रयागराज कोतवाली पुलिस और एसोजी टेम ने सायूग तत्ववधान में नकली प्लैटिलेट्स बेचने वाली ग्रोह की 10 आरूपी हुए ग्रफतार पुलिस ग्रफत में पकड़े गए आरूपियों के पास से 18 पाउज प्लाजमा, 3 पाउज संदिक्द प्लैटिलेट्स, 1,02,000 रूपे नगत, 3 दो पईया वहां समय 13 मुवाइल फोन बरामत हुए हैं पकड़े गए आरूपी प्रयाग राज के ही रहने वाले हैं जो वर्तमान में डैंगू बिमारी से जूज रहे मरीजों की तिमारदारों की हैरानी वा, परेशानी को देखकर प्लैटिलेट्स ना मिल पाने पर मनमाने तरीके से प्लैटिलेट्स बेचने का काम सरकारी प्लैटिलेट्स प्लैजमा को बेचते हुए रंगे हाथों ग्रफतार कर लिया पुलिस ग्रफत में पकड़े गए आरोपियों से जब खाकी ने सकत पूछताश में बताए कि निरधारित शुल्क पर ब्लड बैंक से प्लैजमा खरीद कर जिसमें लगबक 350 मिली लीटर प्ल प्लाजमा पाउश में रखकर प्लैटिलेट्स के रूप में 3,000 रुपे से लेकर 5,000 रुपे तक में जरूरत मंद मरीजों की तिमारदारों को बेच दिया करते थे प्लैटिलेट्स के नाम पर प्लाजमा की सप्लाई कर रहा था जो इन से पूच्टाश में आया है ये लोग प्लाजमा जो है वो दे लेते थे ब्लड बैंक से चुकि उसके लिए डोनर की आवशक्ता नहीं होती है और उसके बाद उसको अलग अलग पैकेट्स में ट्रांसफर करके उसके प्लेट्लेट्स की फरजी स्टिकर चिपका करके जो जरूरत मन जो प्लेट्लेट्स की तलाज में ब्लैड बैंक के पास आते थे उनको बाहर ही ये लोग मोटिवेट करके पकड़ लेते थे और उनसे मनमाने कीमत पर ये वसूल कर इस नकली प्लेटलेट्स को उनको बेज देते थे जैसा मैंने बता है दस लोग इरफतार किये गए हैं इनके पास से कई पाउचेज बरामत किये गए हैं साथी साथ इनके पास से एक लाग दो हजार कैश बाइक्स, मुबाइल फोन्स बरामत किये गए हैं फर्दर हम इसमें और तहकीकात कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन में और जो भी तर्थे सामने आएंगे एकॉर्डिंगली हम करवाई करेंगे साथी साथ इनके विरुद गैंक्स्टर था उसमें हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं जो भी उसमें लिंकेज आएंगे एकॉर्डिंगली हम करवाई करेंगे